आई येस 191 गैंडे गैंड की लीडर मुक्तार अंसारी की मुश्किलों कम होने की बजाए बढ़ती ही जा रहे ही प्रशासन वारा मुक्तार सहित इन से जुलें लोगों और नाते रिष्टदारों के खिलास आए दिन कारवाई का डंडा चलाया जा रहा है इसी करश में रवेवार कुपृ बशासन ने मुक्तार अंसारी के बड़े भाई बसपासांसर अवजाब अनसारी की करोडों की चार जमीनों को गैंडे स्तर आट के तहध मुनादी के बीच खुर्प करने की कारवाई की इस कारवाई के बाद अंसारी बंदूओं में हड़कम मच गया है पुलिस अधिक्षक रोहन पी बोने कि नितित्व में बस्पा सांसर अफजाल अंसारी की मुहमधाबाद तेहसीरी की चार जमीनों को पुलिस दौरा मुनादी के बीच कुर्ख किया गया इस समय में स्पी ने बताया कि अपराद और माफिया राशों खतम करने के लिए लगातार गैंस्टर अक्ट में मुकदमे पंजिक्रिट किया जा रहे है इसी क्रम में पूर्व में मुहमधाबाद कोतवाली छेतर के यूसुफपुर निवासी अफजाल अंसारी के खिलाफ गैंस्टर एक्ट की धारा चौदर एक के तहट मुकदमा पंजिक्रिट किया गया था आज उनके द्वारा अवैक ढग से अर्जित की गई चार जमीनों को मुनादी के बीच कुर्प करने की कारवाई की गई कुर्प की गई जमीनों की कीमत लगभग 15 करोड है यह कारवाई जिलाधिकारी की नडेश पर की गई है उन्होंने कहा अपरादियों के खिलाफ इस तरह की कारवाई लगदार चलती रहेगी आपको बता दें कि प्रशासन द्वारा पिछले कई माह से मुक्तार अंसारी के खिलाफ कारवाई की जा रही है उनके नाते रिष्टदारों के अलावा उनसे जुड़े लोगों का शस्त लाइसेंस निरस्त करने के साथ साथ उनकी संपत्यों को भी कुर्प करने और निर्माडों को धुनस्त करने की कारवाई की जा रही है आज मुक्तार अंसारी के बड़े भाई सांसत अफजाल अंसारी की जमीनों के पुर्की की कारवाई के बाद मुक्तार के नाते रिष्टदारों के साथ ही उनसे जुड़े लोगों में हड़कम मच गया है अपराद नियंतरन और माफिया राज को खतम करने हेतू लगातार ऐसे लोगों के खिलाफ गैंग्स्टर के मुकत में जो है वो पंजिकरित किये जा रहे है आज अपरादी अफजाल अंसारी के पंद्रा करोड रुपए की प्रॉपर्टी जो है वाजब्त न की जा रही है चार प्रॉपर्टी कुल मिला के इसमें सम्मिलित है इनके गिरों में रिलेटेड जो भी व्यक्तियों के खिलाफ गैंग्स्टर के कारवाई की गई है उनकी प्रॉपर्टी अप्ती करण भी कराए जाएगा सर कुल कितने अभूमी है और कितने कुल मिला के चार प्रॉपर्टी जान है इनकी अलग अलग उसका चेत्रफल है और अनुमानित कीमत मैंने बता दी है कितना है सर पद्रा करोड रुपा है गाज़पर की ऐसी ही खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं